आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ, अभी राउटनोट करें। जिस पर एक M दरवेमान वाला कोई पिंड है, माल लीजिए, ये एक पिंड है, अब हमें पता है इसका जो भार होगा, जो नीचे की तरफ होगा, जिसको हम M जी से परदर्शित करेंगे, और साथ में हमें इसका कौन अलफा दिया हुआ है, अगर हम इसके और पॉंट्स को दियान रखे, तो इसका जो गती होगी वो नीचे की तरफ होगी, और साथ में इसको इसको पीछे खर्शन इसको विरोध करेगा इसकी गती के लिए, जिसको हम बोलेंगे F, जो कि एक स्मोल F है, अब यहाँ पर हम इसके, अगर हम इसमें देखें, तो एक प्रतिक्रिया जो कि लंबवत होगी इसकी सताय पर और कुछ इस तरीके से, जो हमारे पास alpha कौन है, वही कौन हमारे पास यह होगा, alpha, और यहाँ पर हमारे पास बनेगा, mg, यह पॉंट होगा, mg, cos, alpha, और इसके ऊपर जो लंबवत होगा, वो हमारे पास होगा, mg, sin, alpha, यह हमारे पास होगा, mg, sin, alpha, अब हम बात करते हैं इसके त्वर्ण के लिए, इस चितर के नुसार, अब, चितरा नुसार, हमें त्वर्ण निकालना है, पिंड का, तो पिंड का त्वर्ण, के लिए अब सबसे पहले हम साथ समीकन लिखेंगे, समीकन हमारे पास क्या होगा, कि इस पे कुल बल कितना लग रहा है, जो की नीचे की तरफ है, ma, बराबर है, अब जो इसका नीचे की तरफ हमारे पास क्या लगा होगा है, mg, sin, alpha, ये हमारे पास होगा, mg, sin, alpha, माइनस, f, f हमारे पास क्या है, घर्षन, घर्षन की वज़े से, जो घर्षन बल है, ये हमारे पास घर्षन ये, बल है, तो यहां से आएगा हमारे पास, mg, sin, alpha, माइनस, इसको हम लिखते हैं, mu, n, n हमारे पास जो की एक प्रतिक्रिया होगी, जो की सत्य पर लंवत होगी, तो यहां से अगर हम बात करें n के लिए, तो n हमारे पास क्या होगा, n बराबर है, mg, cos, alpha, चित्तर के अंसार, क्योंकि जो n है वो उसको उसके विस्थापित करेगी, मतलब वो उसके विरोध होगी, तो इस सम्मिकर्ण को हम इसमें सम्मिकर्ण में रखते हैं, तो हमारे पास आएगा, m, a, बराबर है, mg, sin, alpha, minus, mu, mg, cos, alpha, तो यहां से, m सब में, common आ जाएगा, जिसके विरोधे, m आपस में, कट जाएगा, तो यहां से, a मतलब, तो यहां से, हमारे पास आएगा, जो कि, तिसरा उपसन बिलकुल इसका सही है,